असलाम अलेकुम लिए स्टूनेंट्स उमीद करते हैं आप सब खेरिया से होंगे तो बेटा नाइन्थ कलास इसलामियाद कहां से त्यारी करनी है क्योंकि बच्चे यह नहीं पढ़ते पुरा सा मुझे पता है तो किस त्यृकर सा आपने त्यारी करनी है और करने शाहरा है क्या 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 से पेपर में आने वाली है सारी छीजमा आप लोगे साहरे करने जा रहा है तो अगर अच्छे हमिद्ल और और आपके सब कोशिश करने है इन चीजों याद कर जाएं और इwn// आप लोगों का पेपर बहुत अच्छा हो जाएगा और आप लोगों की बुक है नाइथ कलास इसलामियत की बेटा जो पहनी चीज़ आपने त्यार करने है यह नियू कोर्स है ओल्ड कोर्स में वह सुरतन फाल सुरह हजाब वगरा होती है ठीक है लेकिन अब आपके तर्जमत का पॉर्चन लाइदा हो चुका था और इसलामियत लाजमी जो न्यू कोर्स है उसका पेपर बिताने जा रहा हूं तो यह आप लोगों की बुक है जो दोजार तेजिसो चूबिस में आपको परवाइड की गई है तो पेटा पचास नमर का पेपर आएगा और पचास में इ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर आपने बेटा नोटिफिकेशन वैल को नहीं तबाए तो पहली चीज़ आपने त्यार करने वह हैं एम सी यूज हर सब्चेक्ट में यही होता है कि अगर आप लोग अच्छे मास लेना चाहते हैं तो बेटा आपने एम स बुक के अंदर से आएंगे तकरीबन छे या साथ जो मशकों में अंच्फ होते हैं वह एंगे दस नमर के मसी आएंगे और तीन या चार एम से चैप्टरों के अंदर से आने वाले हैं अब बेटा जो एमसी गूज वाला गेस पेपर जल्द जद अप्लोड हो जाएगा लेकिन वैने स्कीम अप्लोड कर दी हुई है कि कितने एंसीग चैप्टरों के बाहिर से आने कितने एंसीग चैप्टरों के अंदर से आने वह आप लोग इस वीडियो के फोरण खतम होने के जो स्कीम वाले वीडियो में दिए एक अपनी तरी कर सकते है आपने लिसो करने करना है अपने करना क्या किए और इसमें से करना यह पहले अपले आप लोगोंने पोहुचना है सिधा ड्रैक्ट पेज नंबर आपने जाना है मैं आपको बताता हूं जी हदीस वाले portion पर जाने है पेज नमर 6 और 7 पर जाने है 3 नमर का paper में बताने लगा हूँ 3 नमर है, 10 हदीसे है इतनी इतनी हदीसे है उनका तर्जमा लिखना है 3 नमर आपके confirm हो जाएगे पाते हैं सिक्ष पे उसमें से मिवह बालते हैं हडीत्त इनल्मुमिनी स्वरा अधीसым कि लादेश validकर मॉनिनुंध यह हज़़ करनी है 99% इन ही में से आ जाएगा एक आदा बोर्ड ऐसा होता जिसमें जो पेपर है आपका वो आगे पिछे हो जाता है लेकिन पेपर स्कीम फॉलो हो जाती है पहली हदीस आपने करनी है क्योंकि पेपर में जो आती है जिनके आयत छोटी हो इतनी हो कुछ आदीस है उनके आयात जो है वो डेड़े दो दो लाइनों कि वो बेटा पिछ पर में नहीं आती है पहली दूसरी चोथी ठीक है उसके बाद बेटा आपने करने है आठवी नौमी और दसमी ठीक है कि यwhi यह पिच्ण विश आनके अहिर को असे अब रफर्ण करा दिया पर यहाँ से लुपर पेज़ नम्बर को पै Jeśli अगए करने Counseling को यहां। तो बेटा यहां से आपने करना है लफज करात कुरान के रात से बना है ठीक है यह आपने करना है पहला क्वेचन उसके बाद आपने बेटा करना है कुरानम जीन के हफाज़त के बारे में क्वेचन ठीक है यह महफूज तरीन खताब इसमें से और बेटा आपने मश्की सवाला त्यार करने हैं इस चैप्टर के उसके बाद बेटा नेक्स चलते हैं जी बेटा शोर क्वेश्चन के दो डबे आएंगे पेपर में पहला डबा जो है वह आप लोगों का चैप्टर नंबर बाब नंबर वन तू और थ्री बाब अफ़ल बाब दोम और बाब सो में से बनेगा पहले डबा शोर सवालात का तो बेटा अब आपने इसके लिए कहां से त्यारी करनी है वह आपको बताता हूं। तो पहले आपने करना है शिर्क की एक्साम याद करनी है ठीक हैं यह लोगों का वहचन में भी आते हैं तो ईद के लगवी मानिक यह याद करने हैं अपने और और उसके बाद आपने exercise में जो शोर सवालात है ना वो आपने तियार कर लेने है बस ठीक है अकीदर सालत से क्याम राद है ये आपने तियार करने है खत्म नभूत से क्याम राद है उसके बारे में एक हदीश आपने ये तियार करने है उसके साथ अपने exercise में जो सवालात है श हुई है वह अपनी त्यार करने या बहुत इंपैर्ट यह वह पूछ ली कितनी और इन को किन किन रसूलों पर नाजल किया गया है मोस्त iMPorrent question' तो बेटा यह अपने गरने और शोर सा पर जो जाएगा इसी तरह सिर्थ नभी एहद नभी के माहो साल प्रक्राइब तो फत्ह मक्का का पेश आया या पने करने उसके पार मश्की त्यार करने बस त्यार करने बस प्रक्राइब यहतिन अभुद membay के माहे 27 साला मशकिष हवारात अपने त्यार करने旯 अब कर शूर्वार में चाहें तो 24 में छोड़ तो नौ सब्सक्रार में है आपप लोग बाब पंजम और बाब हफ्तम से ठीक है तो इसके लिए आपने वोगों करने हैं जी वही मश्किस वाला त्यार कर लेंगे लिए लिकिन आप लोगों याद करने पर ने की चीज़ें तो बेटा दो शोर सवलात के डबे हो गये हैं उसके बाद बेटा आएंगी आप आप लोग अब बेटा तार्फ वगयरा लिखना होते हैं तो तीन पेपर में आते हैं और आपने इसे दो करने होते हैं तो हज़रत अबू मुसा अशरा यह अपने कर लेने ठीक है और उसके साथ आप लोगों ने सूफिया करामवारा जो है वह यह तियार कर लेने ठीक है यह तो आप पहले पहला दूसरा और चोथा जो है यह तियार कर लेने आपने इन्शाला आप लोगों का लोगों का आएगा बाव नमर शिश्यम के इलावा वह बाव नमबर आपका दूम और सो में से एक आता है और बाव नमबर चहारम पंजम और हफ्तम ठीक है जिसमें आप लोगों को मैं बता भी देता हूं पेज नमर अगर आप लोग नाइटी सिक्स पर जाते हैं वहां पे बकाइदा मैंशन किया हुआ है कि यह लोग सवाला आप पेपर ने पूछे जाते हैं इसलामी तालीमात असरे हाजर के तकाजी हैं जी तो खुद इतमादी किस तरह निसान को तरक्णी आफता बनाती यह अपने करने जिसमानी जहनी सहत रहत यह अपने करने इसमें से चाहिटे मैंस बताई फोकस करना है हदीश हैं सबसे पहले तियार करें शोर्ट सबस्क्राइब करें सारे चैप्टरों के और साथ हैं आपने आपका तकरीमाट चालीस पंतालीस नमर का पेपर हो जाएगा बाका जो लोग सवाला आता है वो इस जाया आपके लिए आप अप्लोड जल्द जल्द हो रहा है वीडियो जल्द जल्द मिल जाएगी सब्सक्राइब कर दीजिगा मिलते हैं अगली वीडियो के लिए